Hello everyone, welcome to Competition Community. Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Pranjal Singh and I am the faculty of law in the Competition Community और आज आप लोगों के लिए मैं लेके आया हूं एक और वीडियो लेक्चर। सर आज का हमारा वीडियो लेक्चर किस बारे में है? तो आज हम डील करेंगे पर्टिकुलरली Type Of Offences के बारे में, यानी कि क्रिमिनल लॉ के अंडर में हम Type Of Offences के बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि मैं जानता हूं अक्सर हमें ऐसा कंफ्यूजन हो जाता है। हमारे दिमाग में स्टार्टिंग में तो कॉन्सेप्ट क्लियर रहता है, लेकिन जब हम आगे बढ़ते हैं सीआरपीसी में या जब हम सीआरपीसी को पढ़ चुके होते हैं तब हम अक्सर क्वेश्चंस में कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये कॉग्नाइजेबल है कि bailable है कि कंपाउंडेबल है, उसके बेसिक्स को भूल जाते हैं। तो आज इस वीडियो लेक्चर में हम इस पूरे कॉन्सेप्ट को क्लियर कर देंगे। तो चलिए आज का हम ये वीडियो लेक्चर आगे बढ़ाते हैं। तो किसी भी चीज को शुरू करने से पहले जरूरी होता है कि हम शुरू जीरो से करें, स्क्रैच से पढ़ना शुरू करें। तो हम सबसे पहले क्या पढ़ेंगे? ऑफेंस को ही पढ़ेंगे। मुझे पता है आप लोगों को पता है, फिर भी एक बार रिवाइज करने के लिए हम पहले ये समझ लेते हैं कि ऑफेंस होता क्या है। तो अगर इस डेफिनेशन को पढ़े तो when an act forbidden by law is voluntarily done by a person it constitutes a criminal offence. ठीक है सर, क्या समझा हमने इससे? इससे हम दो कीवर्ड उठाते हैं। पहला तो एक्ट फॉरबिडन बाय लॉ, यानी कि कोई भी एक ऐसा पर्सन जिसने कोई एक ऐसा एक्ट किया हो जो फॉरबिडन बाय लॉ हो, तो हम उसको क्या मान लेंगे? क्रिमिनल ऑफेंस मान लेंगे। एक डिक्शनरी वाली डेफिनेशन भी देख लेते हैं। डिक्शनरी वाली डेफिनेशन कह रही है an act which breaks any particular law, यानी कि कोई भी एक ऐसा एक्ट जिसको हम कहते हैं कृत्य, कोई एक ऐसा कार्य कृत्य जो कि किसी पर्टिकुलर लॉ को ब्रेक करता हो तो हम उसको मान लेंगे एक ऑफेंस। तो यानी कि हमारे दिमाग में ऑफेंस की डेफिनेशन तो क्लियर है, हमें ये तो पता है कि ऑफेंस क्या होता है। ठीक है सर, अब टाइप्स पे जाते हैं। टाइप्स की अगर बात करें तो अगर हम सीआरपीसी को पढ़ेंगे तो हम बेसिकली तीन Type Of Offences को देखेंगे। कौन से हैं वो तीन टाइप्स, जल्दी से देखते हैं। पहला है cognizable and non cognizable offence, दूसरा है bailable and non bailable offence और तीसरा है कंपाउंडेबल एंड नॉन कंपाउंडेबल। ठीक है सर, क्या होता है? तो कॉग्नाइ यहीं से अगर हम एक मीनिंग को समझने की कोशिश करें, एक अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करने की कोशिश करें, तो कॉग्नाइजेबल एंड नॉन कॉग्नाइजेबल बात कर रहा है अरेस्ट से रिलेटेड, और जो कॉग्नाइजेबल होता है वो ज़्यादा सीरियस होता है, non cognizable comparatively less serious होता है। bailable एंड non bailable की बात करें तो सर नाम से ही क्लियर है, bailable offences वो हैं जो बेल से रिलेटेड होते हैं, bailable offences लेस सीरियस होते हैं, non bailable ज़्यादा सीरियस होते हैं। कंपाउंडेबल एंड नॉन कंपाउंडेबल की बात करें तो कंपाउंडेबल ऑफेंसेस वो हैं जो कि डील कर रहे हैं किससे, पार्टीज के कॉम्प्रोमाइज से रिलेटेड, और ये थोड़े लेस सीरियस होते हैं, ये ज़्यादा सीरियस होते हैं। तो यहाँ से हम एक ब्रीफ आइडिया लिया हमने कि भाई तीन टाइप्स होते हैं, और अगर हमें दो शब्द में अगर समझना पड़े तो हम इसको ऐसे समझेंगे। अब इसको डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं। तो हमारा पहला जो टॉपिक है वो है cognizable and non cognizable offences का डिफरेंस। ठीक है सर, तो सबसे पहले चूंकि हम सीआरपीसी के अंडर में डील कर रहे हैं तो सबसे पहले डेफिनेशन ही देख लेते हैं। तो जो सेक्शन टू सी है सीआरपीसी का वो किसको डिफाइन कर रहा है? कॉग्नाइजेबल ऑफेंस को, और टू एल है वो सीआरपीसी का, वो डील कर रहा है नॉन कॉग्नाइजेबल ऑफेंस को। अब आप यहाँ बोलेंगे आप कैसा भद्दा मजाक कर रहे हैं हमारे साथ, आपने केवल डेफिनेशन को कोट कर दिया, डेफिनेशन कौन बताएगा? तो हम आपको बताएंगे डेफिनेशन।
टू सी जो है सीआरपीसी के अंडर में वो कॉग्नाइजेबल ऑफेंस को डील करती है और वो क्या रीड करती है, एक बार रीड आउट करते हैं इस डेफिनेशन को। वो कह रही है cognizable offence mean an offence for which and cognizable case means a case in which a police officer may in accordance with the first schedule और under any other law for the time being in force arrest without a warrant. यहां से हमें सिर्फ यही समझना है, अरेस्ट विदाउट अ वारंट, यानी कि कॉग्नाइजेबल ऑफेंस या कॉग्नाइजेबल केसेस वो होते हैं जिस केसेस में या जिन ऑफेंसेस के अंडर में पुलिस बिना वारंट के अरेस्ट कर सकती है अक्यूज्ड को। ठीक है सर, समझ गए। अब आपने ये क्यों हाईलाइट किया हुआ है? ये हाईलाइट किया हुआ है हमने फर्स्ट शेड्यूल में। अगर आप सीआरपीसी का फर्स्ट शेड्यूल खोलेंगे, अपनी बेयर एक्ट को पलटते जाइए और आखिरी तक पहुंचिए तो आपको फर्स्ट शेड्यूल मिलेगा। फर्स्ट शेड्यूल में दिया हुआ है कौन कौन से ऑफेंसेस कॉग्नाइजेबल होंगे और कौन कौन से ऑफेंसेस नॉन कॉग्नाइजेबल होंगे। इसके साथ साथ ये भी दिया हुआ है bailable और non bailable का फर्क भी बताया हुआ है और वो कौन से ऑफेंसेस किसके अंडर में ट्रायबल होंगे ये भी आपका फर्स्ट शेड्यूल में दिया हुआ है। तो आप उसको देखिए, आपके दिमाग में क्लियर हो जाएगा। ठीक है सर, नॉन कॉग्नाइजेबल पे आते हैं तो जो टू एल है किसका, सीआरपीसी का, वो बात कर रहा है नॉन कॉग्नाइजेबल ऑफेंस की। डेफिनेशन रीड करते हैं, वो कह रहा है non cognizable offence means an offence for which and non-cognizable case means a case in which a police officer has no authority to arrest without a warrant। यानी कि जो यहाँ cognizable case में हो रहा था उसका जस्ट उलट हो रहा है नॉन कॉग्नाइजेबल केस में। यहाँ पुलिस ऑफिसर के पास ये अथॉरिटी ही नहीं है कि वो बिना वारंट के उसको अरेस्ट कर पाए। ठीक है सर, अब हम आते हैं वापस इस टेबल पे। टेबल क्या कह रही है, इसको तो हमने समझ लिया सर टू सी और टू एल को। सेकंड पॉइंट को पढ़ते हैं। सेकंड पॉइंट हमारा क्या कह रहा है? सेकंड पॉइंट कह रहा है the offences under this category are very serious in nature. इसका मतलब क्या है कि जो ऑफेंसेस इस कैटेगरी में है वो बहुत सीरियस नेचर के होते हैं। वो ऑब्वियस सी बात है, अगर आपको बिना वारंट के अलाउ किया गया है किसी अक्यूज को अरेस्ट करने के लिए, इसका मतलब यह है कि वो ऑफेंस बहुत सीरियस होगा। और यहाँ पे क्या है, ये कंपेरेटिवली लेस सीरियस है। इस शब्द को याद रखिएगा, कंपेरेटिवली लेस सीरियस। कभी भी एग्जाम में ये लिख के मत आइएगा कि जो नॉन कॉग्नाइजेबल केस है वो सीरियस नहीं होता है। ये बहुत गलत स्टेटमेंट है, हो सकता है एग्जामिनर आपके पूरा आंसर ही काट दे, आपको जीरो मार्क्स मिले उसमें। इसीलिए कंपेरेटिवली लेस सीरियस, अगर इसके कंपैरिजन में देखें तो वो ऑफेंस जो है कम सीरियस है, अदरवाइज ऑफेंस तो सारे ही सीरियस होते हैं। ठीक है सर, उसके अलावा क्या है, तीसरा पॉइंट ये कह रहा है in cognizable offences the police official can arrest that offender without a warrant. यानी कि जो हमारा कॉग्नाइजेबल ऑफेंस है इसमें जो है पुलिस ऑफिसर वो बिना वारंट के अरेस्ट कर सकता है। ये तो हमने ऑलरेडी पढ़ लिया, हमने समझ लिया था सर, इसमें कोई कंफ्यूजन है ही नहीं। ठीक है सर, और ये यहाँ पे क्या है, यहाँ पे अरेस्ट नहीं कर सकता विदाउट अ वारंट, पता है सर हमें। ठीक है सर, कोई बात नहीं। ये वाला जो पॉइंट है ये इसको कॉम्प्लीमेंट कर रहा है, यानी कि फोर्थ पॉइंट जो है वो थर्ड पॉइंट को कॉम्प्लीमेंट कर रहा है। अब भाई अगर वारंट है तो वो वारंट कौन देगा, मजिस्ट्रेट ही तो देंगे ना। तो बस वो यही कह रहा है the police official do not have to obtain a warrant from the magistrate. यानी कि पुलिस ऑफिसर अगर बिना वारंट के अरेस्ट नहीं कर सकता तो जाहिर सी बात है उसको मजिस्ट्रेट के पास जाके वारंट लेने की भी जरूरत नहीं है। यही वो पॉइंट कह रहा है कि यहाँ पे पुलिस ऑफिसर को वारंट जाके लेना पड़ेगा, किससे, मजिस्ट्रेट से। ठीक है सर, अब ये पांचवा पॉइंट क्या कह रहा है, इसको पढ़ते हैं। The police officials can conduct their investigation without permission of the court. यानी कि अब हम यहीं से समझ सकते हैं कि इसके अंडर में जो क्राइम्स होंगे उनका मैग्नीट्यूड क्या होगा कि पुलिस को जाके कोर्ट की परमिशन लेने की जरूरत नहीं है कि सर हम इन्वेस्टिगेशन करें ना करें, उनके डायरेक्शन की वेट करने की जरूरत नहीं है। From the first go police जो है उसका इन्वेस्टिगेशन खुद से कर सकती है। और नॉन कॉग्नाइजेबल केसेस में ऐसा नहीं है, पुलिस को वेट करना पड़ेगा कोर्ट के ऑर्डर का या कोर्ट की परमिशन लेना लेनी पड़ेगी किसी इन्वेस्टिगेशन को कंडक्ट करने के लिए। कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं जल्दी से, जैसे रेप, मर्डर, डाउरी डेथ, ये सारे के सारे ऑफेंसेस आते हैं किसके अंडर में, कॉग्नाइजेबल ऑफेंसेस के अंडर में। और सिंपल हर्ट, डिफेमेशन, ये आते हैं नॉन कॉग्नाइजेबल के अंडर में। तो I hope आपका जो कॉन्सेप्ट है इन दोनों को लेके वो यहाँ से क्लियर हो गया हो। आगे बढ़ते हैं अब हम bailable and non bailable offence के बारे में पढ़ने के लिए। ठीक है सर, तो अब देखिए वहां पे अगर आपने देखा था तो यहाँ टू सी लिखा हुआ था, यहाँ टू एल लिखा हुआ था कॉग्नाइजेबल वाले मैटर में, यहाँ पे दोनों में टू ए लिखा है। और पहला कॉन्सेप्ट आपको यहीं से क्लियर करना है कि अगर कभी आपके एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आता है कि bailable and non bailable offence कहाँ दिए हुए हैं, या स्पेसिफिकली आ गया कि non bailable offence C R P C में कहाँ दिया हुआ है, तो आपको उसमें भी टू ए ही लिखना है, क्योंकि दोनों का जिक्र टू ए में हुआ है। क्योंकि कई बार हम जब टेक्स्ट बुक पढ़ते हैं तो हेडिंग में केवल bailable लिखा होता है, तो हमें लगता है कि टू ए में bailable दिया हुआ है, non bailable कहीं और होगा, तो हमें यहाँ कंफ्यूज नहीं होना है। ठीक है सर, तो जो bailable offences हैं वो डिफाइंड है किसके अंडर में, section two A of the C R P C में। ठीक है सर, तो आप section two A of the C R P C को हम जल्दी से देखते हैं। Two A of the C R P C बात कर रही है bailable offence की, जो कह रही है bailable offence means an offence which is shown as bailable in the first schedule और which is made bailable by any other law for the time being in force, and non bailable offence means any other offence. यानी कि जैसा मैंने आपको बताया था, आप फर्स्ट शेड्यूल खोलेंगे, बेयर एक्ट को पलटते हुए आखिरी तक पहुंचिए, आपको फर्स्ट शेड्यूल मिलेगा, तो वहां पे आपको पता चल जाएगा cognizable, non cognizable, bailable and non bailable का वहां पे चार्ट दिया हुआ है, तो आप उसको पढ़ के क्लियर कर सकते हैं। और यहाँ पे क्या कह रहा है, वो सारे ऑफेंस जो कि bailable दिए हुए हैं फर्स्ट शेड्यूल के अंडर में, या कोई और लॉ उनको bailable डिक्लेयर कर रहा है for the time being in force, और non bailable offence यानी कि जो भी ऑफेंसेस bailable नहीं है वो non bailable है। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। वापस आते हैं टेबल पे। ठीक है सर, अब हमने फर्स्ट पॉइंट को क्लियर कर लिया कि bailable non bailable दोनों टू ए में दिए हुए हैं, और ये ऑफेंसेस वो हैं जो कि फर्स्ट शेड्यूल के हिसाब से bailable हैं, और जो बाकी bailable नहीं है फर्स्ट शेड्यूल के हिसाब से वो non bailable है। ठीक है सर, अब मैंने आपको जैसा बताया था यहाँ पे सीरियस था कॉग्नाइजेबल में, यहाँ पे bailable में नॉन सीरियस है। ऑब्वियस सी बात है, अगर आपको बेल मिल रही है, बेल आपका राइट है, तो फिर वो क्राइम इतना सीरियस नेचर का नहीं होगा। तो इसमें क्या लिखा हुआ है, the offences under this category are less serious in nature and the offences under this category are more serious in nature. यानी कि non bailable offences वो ऑफेंसेस है जिसके अंडर में जो क्राइम कमिट हुआ या जो ऑफेंस कमिट हुआ, जो अक्यूज्ड है, uh, उसने जो relatively more serious crime commit किया है, इसके कंपैरिजन में यहाँ पे लेस सीरियस क्राइम कमिट हुआ है। ठीक है सर, उसके बाद हम क्या पढ़ेंगे, तीसरा पॉइंट पढ़ते हैं। तीसरा पॉइंट क्या रहा है, bail granted to the accused is a matter of right as the offence is a bailable offence. ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है bailable और non bailable का। bailable offences के अंडर में बेल जो है वो अक्यूज्ड का मैटर ऑफ राइट है, यानी उसका हक है बेल लेना। लेकिन जो non bailable offences हैं उसमें कोर्ट के डिस्क्रिप्शन के ऊपर है कि बेल मिलेगी कि नहीं मिलेगी। ये सबसे इंपॉर्टेंट डेफिनेशन, अगर आपने ये समझ लिया, ये पढ़ लिया, तो आपका bailable और non bailable offence का जो कॉन्सेप्ट है वो यहीं से क्लियर हो गया। क्योंकि bailable offences में जो अक्यूज होता है उसके पास ये राइट है, हक है उसका कोर्ट से बेल लेने का और कोर्ट से बेल मांगने का। लेकिन non bailable में ये कंप्लीटली कोर्ट का डिस्क्रिप्शन है, अगर उनको ठीक लगेगा तो वो बेल देंगे और नहीं ठीक लगेगा तो वो बेल नहीं देंगे। अब हमारे पास यहाँ दो सेक्शन आ गए। Section four thirty six of the code of criminal procedure, यानी कि सी आर पी सी का जो सेक्शन फोर थर्टी सिक्स है वो केसेस को डील कर रहा है जब बेल ग्रांट करी जा सकती है अक्यूज को, यानी कि सेक्शन फोर थर्टी सिक्स उन पर्टिकुलर इवेंट्स के बारे में या उन पर्टिकुलर केसेस के बारे में बात कर रहा है जब अक्यूज को बेल ग्रांट करी जा सकती है। और फोर थर्टी सेवन किसके बारे में बात कर रहा है? अब फोर थर्टी सेवन इसके अगर हम उसमें देखें अपोजिट में, तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये कह रहा है कि बेल कब ग्रांट नहीं करी जाएगी, ये बात कर रहा है कि non bailable offences में बेल कब ग्रांट करी जा सकती है, यानी कि section four thirty seven of the C R P C deals with the cases under which the bail can be granted to the accused in the case of non bailable offences, यानी कि बेल non bailable offences में कोर्ट अपने डिस्क्रिप्शन पे कब दे सकता है। एग्जाम्पल देख लेते हैं। bailable offences का एग्जांपल है अडल्ट्री, ब्राइबरी एक्सेट्रा, और non bailable का है rape, murder, dowry death, kidnapping, attempt to murder etcetera, यानी कि जो सीरियस ऑफेंसेस हैं वो non bailable के अंडर में आ गए। I hope आपका ये वाला पॉइंट भी क्लियर हो गया होगा। अब बढ़ते हैं कंपाउंडेबल एंड नॉन कंपाउंडेबल के बारे में। ठीक है सर, तो एक शब्द यहाँ से जो सबसे आसानी से हमें समझ लेना है वो ये है कॉम्प्रोमाइज। कंपाउंडेबल नॉन कंपाउंडेबल का मतलब होता है कॉम्प्रोमाइज करना, यानी कि एक में कॉम्प्रोमाइज अलाउड है और एक में कॉम्प्रोमाइज अलाउड नहीं है। वो क्यों है, क्या है, क्यों नहीं है, हम अभी पढ़ते हैं आगे। सबसे पहले कंपाउंडेबल ऑफेंसेस के अंडर में पढ़ते हैं। The victim enters into a compromise with the accused and drops all the charges against the accused, यानी कि कंपाउंडेबल ऑफेंसेस के अंडर में विक्टिम जो होता है उसके पास ये राइट होता है, यानी पार्टीज के पास ये राइट होता है कि वो कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं और जितने भी चार्ज है अक्यूज के अगेंस्ट उनको ड्रॉप कर सकते हैं। But in comparison to non compoundable offences, इसमें the victim can not enter into a compromise with the accused and drop all the charges against the accused, यानी कि इसमें कोर्ट जो है ना वो अलाउ नहीं करती है कि आप कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं, आप करना भी चाहें तो भी आप नहीं कर सकते हैं। ऐसा क्यों है? इस कॉन्सेप्ट को यहीं से समझते हैं, ऐसा क्यों है। देखिए यहाँ पे कोई ऐसा लेस सीरियस है जिसमें लग रहा है कि ठीक है कोई बात नहीं, अब वो पार्टीज कॉम्प्रोमाइज करना चाहती है, इसमें कोई नुकसान नहीं है सोसाइटी का या हमारी जो एट लार्ज जो हमारी सोसाइटी है। लेकिन जो नॉन कंपाउंडेबल है, जो बहुत सीरियस है, हम हमेशा देखते हैं कि ऑफेंस हमेशा अगेंस्ट the state माना जाता है। हम ऐसा मानते हैं कि ये जो ऑफेंस हुआ है ये अगेंस्ट the state हुआ है। इसका मतलब कि वो उसने उस पर्टिकुलर प्राइवेट इंडिविजुअल के अगेंस्ट ऑफेंस नहीं किया है, उसने पूरी सोसाइटी एट लार्ज के अगेंस्ट ऑफेंस किया है। तो अगर ये पर्सन उसको माफ कर भी दे या कॉम्प्रोमाइज कर भी ले, लेकिन वो सोसाइटी के अगेंस्ट फॉरगिवेबल नहीं है, इसलिए उसको ट्रायल पे जाना होगा और अगर वो दोषी है तो उसको उसकी सजा मिलेगी। ठीक है सर।
अब जैसा मैंने बताया था यहाँ पे लेस सीरियस है, यानी कि कंपाउंडेबल ऑफेंसेस ऑब्वियसली अगर आपको कॉम्प्रोमाइज अलाउ किया जा रहा है तो वो लेस सीरियस है, यहाँ पे मोर सीरियस है, इसलिए हम लोग यूज करेंगे शब्द मोर सीरियस का, क्योंकि यहाँ पे आपको कॉम्प्रोमाइज अलाउड नहीं है। अब यहाँ पे सेक्शन थ्री हंड्रेड ट्वेंटी के बारे में बात करी गई है, तो सेक्शन थ्री हंड्रेड ट्वेंटी जो है सी आर पी सी का, वो किस बारे में बात कर रहा है? उन ऑफेंसेस के बारे में बात कर रहा है जो कि कंपाउंडेबल होंगे, यानी कि वो ऑफेंसेस जो कि कंपाउंडेबल हैं, जिन जिनके अंदर कॉम्प्रोमाइज अलाउड है, वो सेक्शन थ्री हंड्रेड ट्वेंटी में दिया हुआ है। और यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है सेक्शन थ्री हंड्रेड ट्वेंटी में, जो सेक्शन थ्री हंड्रेड ट्वेंटी के अंदर जो ऑफेंसेस इंक्लूडेड नहीं है वो नॉन कंपाउंडेबल ऑफेंसेस मान लिए जाएंगे, यानी कि ऐसा कुछ एक्सप्रेसली मेंशन नहीं किया गया है कि ये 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 ऑफेंसेस जो है नॉन कंपाउंडेबल होंगे, जैसे कि bailable और non bailable के मैटर में था। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। अब इसमें क्या है, अब इसमें जो है परमिशन ऑफ the court लेनी पड़ेगी किसको, विक्टिम और एक्यूज के, यानी दोनों पार्टीज को एक कॉम्प्रोमाइज में एंटर होने के लिए। बट अगर इसकी बात करें तो यहाँ पे स्टार्टिंग से ही there can be no compromise, तो इसीलिए ये ऑफेंसेस जो है कौन से होते हैं, वेरी ग्रेव इन नेचर होते हैं, इसलिए इसमें स्टार्टिंग से ही कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है। कोर्ट की आप परमिशन ले ना ले कुछ नहीं होगा उससे, आप अपने जो ऑफेंस है या जो केस चल रहा है उसको कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते हैं। कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं इसका, theft, defamation, trespass compoundable offences के एग्जाम्पल है, रेप, मर्डर एक्सेट्रा, ये नॉन कंपाउंडेबल ऑफेंसेस के। तो I hope आपके दिमाग में ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया हो, आप समझ चुके हो कि cognizable, non cognizable, bailable, non bailable और compoundable and non compoundable cases कौन से होते हैं, ये ऑफेंसेस कौन से होते हैं। आपके क्या व्यूज हैं इस बारे में आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बता सकते हैं और आप अपने सजेशन भी हमें नीचे जरूर बता सकते हैं। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।